तो हम लोग फिर से objective का question आंसर पूरा कर दिये और देख लिए आप लोग मिला के कि objective में कितना माखस आने वाला है और subjective हम लोग देखने जा रहे कि objective में आपका कितना माखस आँगा और objective जितना भी हम लोग अपना model paper जारी किये थे सारा का सारा कोश्चन आपकी model paper से आया है अगर आप अभी भी चाहो तो model paper से मिला लो digital question है सारा कोई भी question निदरुदनी चिटका है अगर एक question ज़रुदनी चिटका होगा तो अलग बात है लेकिन 39 का तो guarantee है कहीं कोई दिक्कत नहीं है तो हम लोग चलते subjective में क्या करके आएं वो दिखे subjective में आपका कितना सही है कितना गलत है तो हम सारे का answer एक करके समझा देंगे ये तो information था first question है कि लेकि एक line में लिखना है याथ बोलता है receipt and payment खाते के प्रारभ में किस मत को दिखा जात रीसिप ररेशिफ्ट पेमेंट अकाउंट जब आ बनाते थे याद किजीже रेसिट पेमेंट अकाउंट जब आ बनाते थे सब से पहले दिखाते थे two balance Bday healthcare है आनि हम लोग यहां दिखाते हैं cash balance को और bank balance को cash और बैंक को दिखाते थे याद किजी आप recruitment payment सब से पहले डेविट सैड में सबसे पहले कैसर बैंक बैलेंस को दिखाते थे दुसरा बोलता है साज़दारी सनलेक में किसी प्राधान की उन उपस्थिती में लाभभानी के समन्ध में भारतिय खाले खाले अगर लाभ खाले के बारे कोई जानकारी नहीं है, कोई पार्टनर से पेग्रिमेंट में, तो लाब कैसे बटेगा, तो equal बटेगा, यहां ऐसे मत लिख देना, equal लिख देना, equal बटेगा, समान बटेगा, समान बटने का प्रावधान है क्या बराबर बराबर बांड सकते हैं, साइधारी अधिनियम 1932 के प्रा अगर कोई पार्टनर रिटार करता, तो फर्म का पुनर गटन होगा, आगे क्या लिखाया है, कि विन इस पार्टनर एज़कूटर अकाउंट उर्पिंट वोथा है, जिसे हम कमपनी इसू नहीं करती है, वो तब तक के लिए बचा कर रखती है, जब कंपनी के खराब इस्त सिच्वेशन आएगा तब जो कैपिटल इशू करेंगे पबली को वह कराते हैं रिजर्व कैटल आनि इसको तब तक हम बचा कर रखते हैं जब तक कमपनी की स्थितिक खराब नहीं हो जाती है यह अनिसूड कैपिटल होता है इसको अन्त में इशू करते हैं सिच्छ नमर कोश्चन है कि वाट डू द डिवेंचर होल्डर्स गेट दियर डिवेंचर फ्रम अ कंपनी यह रिन पतर धारियों को रिन पतर के बदले कंपनी से क्या भुक्तान प्राप्त होता है तो ब्याज प्राप्त होता है इंट्रस्ट प्राप्त होता है अब करेंट रे करेंट लाइविटी जो भी आप लिखेंगे सब सही है अब चलते हम लोग थोड़ा सा लॉंग कोशन की तरफ यहां देहां देजिए यह आप लोगों को सब्सक्रिप्शन है सब्सक्रिप्शन पचाश ज़्यां देजिएगा हम लोग यहां पर आपको बताये थे एड और लेश करने के लिए हम यहां लिख देते हैं फॉर्मेट आपको सिर्फ चुनके लिख देना है ओपनिंग आउट्स टैनिंग जो होता था ओपनिंग एडवा देजिए यह दोनों लेश जाता था तब ढूड़िए आप बना क्या रहें आप बना रहें 2022 का तो 2022 वाल आपका कुलोजिंग होगा दोहजारी की सब्सक्रिप्शन इंकुलूड़ेट 3,000 रिसीप फोर येर 2021 बताइए आपके इस चंदे में पचास हजार में तीन हजार अगर 2022 में मिला तो यह ओपनिंग आउट्स्रेणिंग था और ओपनिंग आउट्स्रेणिंग को क्या करते हैं माइनस करते हैं तो दीन हजार माइनस करते हैं आप 2022 का बना रहें 2021 का चंदा आपको मिलता है इसका मतलब है कि 2021 का जो चंदा आपको 2022 में मिला है यह मेरा ओपनि का closing outstanding है, उसके आगे क्या लिखा है, find out the amount of subscription to be shown in the income and expenditure account, बस तो इतना ही पूछ रहा है, सिर्फ opening outstanding, closing outstanding, advance तो है ही नहीं सर, तो बताओ 52,000 इधर आता है, 52,000 इन चला जाएगा, तो 40,000 बचेगा, रेक जो एक बार चेक कर लेते हैं, सिर्फ यही तो है, जी हाँ, सिर्फ opening इससे असान question क्या मिलेगा, 49,000 इसका answer था, 49,000 इसका answer था, सिर्फ opening closing को जोड़ा था, जबकि हम पूरा format ही आपको लिखके दिखा दिए कि क्या आएगा, तो 49,000 इसका answer आता, 9 नमबर question में आपके पास पूछ रहा है, कि interest on drawing निका लिए, आपको मालू मना चाहिए, सारे ब यहां लिखे date, यहां लिखे amount, यहां लिखना period, और यहां लिखना product, चलिए बताएगे, date क्या है इसका, first का, first January है, first January 2022 है, amount कितना निकाला, तीन हजार, फिर है आपका, first May है, first June, first May है, 2022 कितना है, 4,000 है, 30 June है, 30 June को 2000 है, और 31 October है, सब 2022 का, इसलिए हम लोग year छोड़ दिये लिखना, 5000 है, यह हमारा, अब देखे पीरेड, अब कप तक हैं पूछ रहा है, ध्यान दीजेगे, आपर, 31 December को खाता बंदोता, बता है, एक December में खाता बंदोता है, जनवरिम निकाला, तो 12 महीना रहा, एक मई को तो मई, जून, जुलाई, अगस, सितंबर, अक्टूबर, नॉम्बर, दिसंबर, आठ महीना रहा, जून को निकाला तो जुलाई से लेकर दिसंबर छे महिना रहा और अक्टूबर में निकाला तो नौंबर दिसंबर दो महिना रहा अब इसको माड़ी प्राय के वारत यह 36,000 आता है 800 के 32,000 आता है 6 दूनी 12,000 आता है और 5 दूनी 10,000 आता है इसका टोटल कर दिजेत कितना आता है तो 36 और 32 यह हो गया 68,000, 68,270, 80, 90, 90, 90,000 आता है और आपको पता होना चाहिए कि यहां interest on drawing बराबर क्या बताए थे IOD बराबर टोटल रिया देखेगा टोटल प्रोड़क्त 90,000 इन्टू रेट कितना परसेंट इसका पांच परसेंट 5 बटा 100 इन्टू 1 बाइ 12 निकाल लिजे value कितना आ रहा था जो भी calculate करके value आ रहा था इ तो देख लिए अब देखे अगला कोशन क्या बोड़ा है के एक सोई partner है sharing profit दो अनुपात एक में बाठा है उनका capital 20,000 और 15,000 लगाते हैं they admitted Z into partnership for one by third share मतलब दो partner है XY वो लोग अपना पूंजी इतना लगा रखा है Z आता है एक बटा तीन हिसे के लिए all of the share Z is sacrificed by X बोड़ाय के Z अपना सारा हिस्सा जो है Z जो है अपना सारा हिस्सा किसे लेता है X से लेता है और बोड़ाय के for this Z brings 10,000 as capital and 5,000 for goodwill in cash 10,000 capital कर लाता है 5,000 goodwill कर लाता है the amount of goodwill is retained in the business goodwill का पैसा business में रहा जाता है पास necessary general entity to record the above transaction बहुत ही आसान है दो transaction record करना था पहला लिखना था जो bank account debit to Z capital कितना to premium for goodwill PG कर देते premium for goodwill याद रखेगा तो बताए कितना था इसका 10,000 यह था और यह 5000 था तो total मिला के 15,000 आ गया और पहले से तो कुछ है नहीं business में अब दूसरा entry करना था कि premium for goodwill जो आया premium for goodwill को सिर्फ X को देना था क्योंकि यहां साफ लिखा सारा पैसा कौन किसे देना था तो 5000 देना था और 5000 एक्स में देना था इतना ही तो इंट्री करना था बैंक अकाउंट डेविट जेट कैपिटल टू प्रीमियम फोर goodwill दूसरा इंट्री था premium for goodwill अकाउंट डेविट टू एक्स क्योंकि सारा का सारा जेट जो सारा हिंसा किसे साग्रिफाइस कर जेट को कौन दे रहा है सारा एक्स दे रहा है तो गुडविल का सारा पैसे एक्स को मिल जाएगा इतना ही तो छोटा इंट्री था कि अब लोग चलते हैं कोश्चन बर 11 के तरफ अब इसमें फॉर्फिचर से रिलेटे जर्नल करना आप समझे पहले को समझ लीजे कि एक कंपनी पांसो सेर फॉर्फिट करती एक सेर दस रुपया का है प्रीमियम में दो रुपया वेचा गया था धास ध्यान जीगा द्या सेयर होल्डर्स जो है वो पे कर रहा है चार रु प्रीशू करें ग्यार उरुपया में बस तो इतना ही तो जर्नल करना चलिए देखे छोटा सा इंट्री करना पड़ापट कर लें हम लोग पहला इंट्री क्या होगा बताइए शेर कैपिटल अकाउंट डेबिट तो कहां कहां एरियर है सिक्यूरिटी प्रीमियम भी यहां डेबिट हो जाएगा यहां पर सिक्यूरिटी प्रीमियम भी क्या होगा डेबिट हो जाएगा सिक्यूरिटी प्रीमियम भी डेबिट कर दीजे तो सेयर अलाउट्मेंट और टो सेयर फर्स्ट कॉल बहुत ही आसान है बाबु लोग और तू सेर फॉर्फिचर पढ़ाई को आसान मत समझे यहां देखे कितना सेर फॉर्फिट किया गया है आपका पांसो सेर दस रुपे कहते है यहां पांसो इंटू दस पांस हजार अब लाप्या में चार रुपए बाखिए पांसो इंटू दो फर्स्ट कॉल में कितना बाखिए आप एरफिट है ओर तू सिक्योरिटी सेर्पem SP का मतलब security premium, बताइए, 500 share को 11 बेच रहे हैं, तो 500 आएगा, 500 में यहां 5,000 आएगा, और यहां पर 500 आएगा, clear? और तीसरा intries होगा, वो लिखेंगे share for future account debit, share for future account debit to capital reserve, CR में जाएगा, बताइए, for future में कितना balance था, 2000, ratio करते हैं, कोई नुक्सान नहीं है, तो 2000 capital reserve में हमारा चला जाएगा, तो इसका capital reserve में 2000 जाएगा, यही तो entry करना था, इसमें, 13 बेबोड़ा है कि देखे, current, देखे, 13 तो यहीं निकाल देते हैं, current SEO दिया, working capital दिया, current asset और current library निकालना है, बताए, CR बराबर क्या होता था, अच्छा, इसके ओपर भी question है, अच्छा, यह, share और debenture में तीन अंतर पूछ रहा था, सबसे simple था, shareholder company का मालिक होता है, या share, अगर सेध्यान देगा, share is a part of capital, debenture is a part of loan, share जो खरीदेता है, ठीक है, वो shareholder का लाता है, और debenture जो खरीदा हो, debenture holder का रहता है, shareholder company के meeting में बैठ सकता है, debenture holder company के meeting में नहीं बैठ सकता है, share को dividend मिलता है, debenture को interest मिलता है, debenture का rate of interest fixed रहता है, share का rate of dividend fixed नहीं रहता है, चलो तीन आंतर हो गया, अब चलते आगे, अब हम बताते हैं इस question को, working capital दिया है आपके पास, और working capital के साथ साथ current asset भी दिया है, current ratio भी दिया है, देखे, इस question को आप लोग बनाते हैं, कैसे हैं, यह है, current ratio दिया है, बताए, current, तो WC पहले निकाल लिजए, WC बरावर क्या होता है, CA मैनस CL, तो current ratio का मतब़ी है, CA दिया है, तो CA आपका 2.5 दिया है, और CL कुछ नहीं तो 1 मान लेते हैं, तो working capital 1.5 आप चलिए वेन, समानुपात में, WC, then current assets, जब आपका working capital 1.5 आया, तो current asset कितना था, 2.5, जब working capital 45,000 है, तो इस हिसाब से हमारा current asset, वाट, यह X, तो X equal to क्या जाएगा, cross कर देंगे, तो 45,000 into 2.5 और बटा 1.5, 2.5 और बटा 1.5, अनि अगर पॉइंट हटा दे, तो 15,000 हो जाएगा, आपका current asset, और current asset जब 75,000 हो जाएगा, तो current liability निकालना है, बताए, current asset निकल गया, 75,000 है, तो current liability पर अबर क्या होता है, बोलता है, CA-W working capital, WC, तो 75,000 मैनस working capital, 45,000 है, इसका मतलब है, कि 30,000 हमारा current liability होगा, बताए, कितना आसान था, कितना सारा question इसा बताएगा है, practice नहीं करोगे भीया, तो नहीं टिक पाऊगे, BMT में और खराब हो जाएगा, अगर बच्चा practice नहीं किया है, तो रट्टा मार के theory मार सकते हो, numerical नहीं, आगे बोलता है cash flow को कितने भाग में बाटा गया, यह अगर कोई नहीं पढ़े, बताओ तीन भाग में, पहला operating activity, तीन ही न पाट में हम लोग cash flow पढ़ते थे, operating activity, दूसरा investing activity, और तीसरा financing activity, financing activity, तीन पार्ट में बाटा गया है cash flow statement को, operating, investing and financing activity, अब देखो यहां बोड़ा है कि से income expenditure बनाग देखाओ, income expenditure बनाग देखाओ, यहां लिख देते हैं क्या क्या जाएगा, ध्यान देजेगा, अप income expenditure अपने बना लोग, income expenditure में क्या लिखते थे, एक side income लिखते थे, एक side expenditure लिखते थे, कौन-कौन जाता था, तो income expenditure में केवल current year का जाता था, केवल current year का जाता थे, याद रखेगा, तो हम लोग एक side income, यहां देखो ही लिख देदे, इस इंकम एक्स्पेडिशर में हम लोग इधुत याद रखेगा हम maneu करदे हैं तॉष लाइनें कम में थिजिएगा तो विदिखा दो सबसे पहले बोलता है यख़ पज़क्र वह वह पहले हैंने कितना एकव याथ पिछले साल एक कि फिर तेम करें जो है रिकानंगे कि पी रिसीव कि आप बताइए एक लाख रुपया में आप 30,000 रुपय पिछले साल का तो 70,000 ही साल का है और कहीं लिखा है फी बाकी है कई फी नहीं बाकी है इसका मतलब एक लाख में 70,000 ही आप रिसीव किये हैं तो पिछले साल का उँहाटा देंगे क्योंकि income expenditure account में केवल current year का लिके जाते है current year का सतर अरह है salary paid की है 10,000 उसमें 2000 पिछले साल का minus कर देंगे और मेरा इस साल का बाकी 1000 है तो plus कर देंगे salary paid यहां जाएगा पंदरा हजार है उसके बाद रेंट पेड यहीं पे जाएगा रेंट पेड कितना रेंट पेड है तो रेंट पेड आपका तीन हजार है उसके बाद पर्चे जो बुक्स यहां नहीं जाता है वो बैलेंस इट में जाएगा पर्चे जो फनीचर यहां नहीं जाएगा इलेक्ट उसके बाद है टेलीफОन हो इपका 1000 और स्टेशनरी भे जाएगा stationery है 350 और donation receipt कुछ नहीं लिखा है तो यही पर ले लेते donation receipt कुछ नहीं लिखा है तो income मान लेते हैं donation को income मानेंगे 20,000 अब balance करके निकालेना कितना रहा है तो 90,000 में यह सब add करके less कर दोगे तो आपका answer पता चल जाएगा BMT का subjective video कल आपके पास पहुंच जाएगा किसी हालत में और आप उसको करेंगे complete यह सब सेम है अब इसमें बोड़ा था कि आपको admission of partner का बनाना है सब से simple क्या बनाना आपको सिर्फ revolution और partners capital बनाना है आप बना सकते revolution और partners capital इसमें कुछ खास नहीं है revolution in capital account बनाना है और देखो एक share का है issue of share का वह भी for feature का हरन का लिया company को पुस्तो को में general की जाए इससे आसान क्या मिलेगा बहुत ही simple question है देखे shares का यह तो इसको बना लिजेगा कुछ खास नहीं है अब देखिए यहां cash flow statement भी आप से जोड़ देंगे provision for tax जोड़ देंगे goodwill return of जोड़ देंगे income from dividend यहां लेते नहीं profit on sale of fixes and minus करेंगे payment of tax जोड़ देंगे नहीं sorry minus करेंगे इसको interest on bank of draft यहां लेजाएगा नहीं यह भी हम लोग plus करेंगे depreciation plus करेंगे receipt of rent यहां जहीं जाता है और निकाल देना operating activity तो प्लस मैनस करके आसानी से आप इसमें operating activity निकाल सकते हैं और यह देखें shares का question है सिर्फ for future का entry आपको करना बहुत आसान है जो बार में मांग रहा है 10,000 share द्यान देंगे समझा देते हैं एक कमपनी 10,000 share बेच रहे हैं एक सो रुपया का 10% करीमा मतलब 10 रुपया 110 में बेच रहे हैं 110 में 30 रुपय यहां आंगे 110 हो गया ना यहीं 10 रुपय प्रिमियम है तो दो इंट्री इसका करेंगे बेंक अकांट बोल देते हैं सुली जैंक अकांट डेवी टूशेर अप्लिकेशन दूसरा अप्लिकेशन टूशेर क्याप्तर आएगा 10,000 इंटू तीस तीन लग तीसरे इंट्री अनि इसका होगा share allotment to share capital to security premium तो share allotment में कितना हैगा 10,000 x 80 share capital में कितना हैगा 10,000 x 70 और premium में कितना हैगा 10,000 x 10 उसके बाद bank account डिबूट to share allotment जब करेंगे तो उसमें ध्यान देजेगा 200 share का forfeit हो गया 200 share को छोड़के सारा पैसे मिल गया 200 x 80,000 x 16,000 x minus करके लिखेंगे कितने में 8,000,000 x 16,000 x minus करके लिखेंगा रिसीफ वाला इंट्री में उसके बाद forfeiture कर देगे 200 share का forfeiture कर इंट्री क्या होगा बताइए 200 share into 80,000 x 200 share 200 share forfeit कर रहे हैं call up कितना है 100 रुप्या है अब पर premium में का 200 x 10 ठीक है और इंट्री कितना होगा बताइए 200 x 80 रुप्या एंट्री में चला जाएगा इसको रिशू करें के बंदे में कुछ बोला ही नहीं सिर्फ forfeiture का पूछ रहा है रिशू के बारे में कुछ नहीं बोला है खली forfeiture का इंटी देखेंगे शेऔर कैप्टल ही यह लिख दिए शेऔर कैप्टल लिखेंगे सिक्कुरेटी प्रीमियम यहाँ पर डेविट के बार रहेंगे उसके लेटाइगा तुषेज अलाउटमेंट और उसके बाद यहाँ आगा तुषेज फॉर फीचर तो फरफिचर में निकाल ले ना इसको एडिलेस करके कितना आता है तिस तरह से सारा कोशन बन जाएगा बालक लो और आसानी से बना सकते थे आप लोग चली देख लिजे कितना माक्स आपका आएगा इसको एनलेसेस कर लिजे अभी हम लोग जल्दी BMT का आपको सब्जेक्ट से देखेगा धन्यवाद